हेलो एवरीवन, आज का हमारा चैप्टर है वाख। आज हम वाख का भावार्थ करेंगे, इसकी पंक्तियों का संक्षिप्त में अर्थ समझेंगे। कवयित्री यहाँ पर अपने इंतजार और प्रयास का वर्णन करती हैं। वह कहती हैं कि कब उनका मिलन परमात्मा से हो पाएगा। जिस तरह कच्चे घड़े से पानी टपक टपक कर कम हो जाता है, उसी तरह से उनका जीवन भी घटता जा रहा है, कम होता जा रहा है। और यही कारण है कि वो बहुत बेचैन होती जा रही हैं कि कब ईश्वर उनकी बात को सुनेंगे और इस संसार के सागर से उनके बेड़ा पार लगाएंगे। कवित्री जो है परमात्मा के निकट जाने के जितने भी प्रयास हैं वह सब करना चाहती हैं और जो प्रयास हैं उनको कच्चे धागे के समान उन्होंने बताया है और कच्चे धागे से खींचे जाने वाली नाव में वह सवार हैं और वह कहती हैं कि प्रभु मिलन के सारे प्रयास उन्होंने कर लिए हैं। उन्होंने कच्चे धागे शब्द का प्रयोग इसलिए किया क्योंकि मनुष्य कुछ समय के लिए ही धरती पर रहता है, क्षणिक होता है उसका जीवन, उसके बाद उसे अपना शरीर त्यागना पड़ता है। और यहाँ पर वह कहती है कि उसका जीवन बहुत जल्दी बीत रहा है, सारा समय बीतता जा रहा है। उसने प्रभु से मिलने के जो भी प्रयास किए थे वो सब छिन गए हैं, व्यर्थ हो गए हैं और अब उसे लग रहा है कि समय ख़त्म हो जाएगा, उसको मौत आ जाएगी और वह शायद प्रभु से मिल नहीं पाएगी। यही कारण है कि उसका हृदय तड़पता रहता है प्रभु से मिलने के लिए और वह प्रभु के घर जाना चाहती है, उनकी भक्ति में लीन हो, हो जाना चाहती है, मग्न हो जाना चाहती है। फिर वह कहती है कि अगर हम सांसारिक विषय वासनाओं में डूबे रहेंगे, संसार के कार्यों में डूबे रहेंगे तो हमें कभी भी मोक्ष नहीं मिलेगा। मोक्ष क्या होता है? मोक्ष होता है संसार के बंधनों से मुक्ति। तो कवयित्री क्या कहती है कि मुझे संसार से कभी भी मोक्ष नहीं मिलेगा अगर हम विषय वासनाओं में डूबे रहेंगे। और यदि हम संसार के मोह माया को छोड़ देते हैं तो तपस्या में लग जाएंगे, इससे हमें कुछ भी लाभ नहीं होगा, बल्कि क्या होगा, हमें हमारा जो त्याग किया है उसके कारण हमें अहंकार आ जाएगा और जिसकी वजह से हमें मुक्ति और ज्ञान की प्राप्ति नहीं होगी। और यही कारण है कि यहाँ पर कवयित्री के अनुसार दोनों रास्ते ही अलग हैं। जब हम संसार के भोग लिप्सा में लगे रहते हैं, संसारिक वस्तुओं से हम संलग्न रहते हैं, तो हमें सच्चा ज्ञान नहीं मिलता है। और इसके विपरीत जब त्याग तपस्या कर देते हैं तो हमारे भीतर अहंकार आ जाता है कि हमने ये त्याग किया। और यह भी एक क्या है, अज्ञान का ही रूप है जो हमें सच्चा ज्ञान प्राप्त नहीं होने देता है।
इसलिए कवयित्री क्या कहती है कि हमें दोनों मार्ग, दोनों रास्तों के बीच का रास्ता अपनाना चाहिए। ना तो हमें घोर तपस्या करनी चाहिए, ना ही हमें संसार में अत्यधिक लिप्त रहना चाहिए। इसलिए वह कहती है कि बीच का मार्ग अपनाया जाए, जिसमें हमारे भीतर ना तो वासना रहेगी, ना भोग लिप्सा रहेगी, ना ही हमारे भीतर बहुत ज़्यादा तपस्या का अहंकार रहेगा। और यही वजह होगी कि हमारे भीतर समानता की भावना रह जाएगी और तब हम प्रभु की सच्ची भक्ति में लीन हो जाएंगे। फिर वह कहती है कि मनुष्य के द्वारा ईश्वर प्राप्ति जो है उसके लिए हम जो प्रयास करते हैं, उसमें कहती है कि ईश्वर की प्राप्ति के लिए शुरुआत में तो हमने भक्ति की, लेकिन हमें ये समझ में नहीं आया कि कौन सा मार्ग सही है और कौन सा मार्ग गलत है। इसलिए वो राह भटक गई हैं और संसार के आडंबरों में बहक गई हैं, रास्ता भूल गई हैं। भटकने से तात्पर्य क्या है कि वो प्रभु की भक्ति के लिए जो तरीके हैं, जैसे कुंडली फेरना है, जागरण करना है, मंत्र जप करना है, वो सब करने के बाद भी परमात्मा से नहीं मिल पाई है और इसके कारण वह दुखी हो गई है। फिर वह कहती है कि हमें भेदभाव, हिंदू मुसलमान आदि समाज में जितनी बुराइयां हैं उनका बहिष्कार करना चाहिए। उनके अनुसार शिव जो हैं वो हर जगह पर बसे हुए हैं, चाहे आकाश हो धरती हो, हर प्राणी में ईश्वर का वास है और वह व्यक्ति को ऊंच नीच भेदभाव की दृष्टि से नहीं देखता, ईश्वर सबको समान भाव से देखता है। उनके अनुसार ईश्वर की प्राप्ति के लिए सबसे पहले हमें आत्मज्ञान प्राप्त करना जरूरी है, यानी खुद के भीतर में हमारी जो आत्मा है उसका ज्ञान प्राप्त करना जरूरी है, क्योंकि हम इससे ईश्वर को प्राप्त कर सकते हैं। ईश्वर हमारे भीतर बसे हुए हैं। इसलिए वह कहती है कि ज्ञानी पुरुषों से कह रही है कि अगर तुम ज्ञानी हो तो खुद को पहचानो, स्वयं को पहचानो कि तुम्हारा खुद का जानना ही तुम्हारा यह उपाय है कि तुम ईश्वर को समझ सकते हो, परमात्मा को समझ सकते हो और उसे पहचान भी सकते हो।